राश्पती के आगमन को लेकर जहां जिला और पुलिस परशासन पूरी तरह मुस्तायद है और तैयारियों को अंतिम रूप देने में लगा हुआ है वहीं एरपोर्ट से लेकर सरकेट हाउस और सरकेट हाउट से लेकर गोरखनात मंदिर तरसड़कों के किनारे बने हुए दि पुष्प दिखाये जा रहे हैं ये कलाकृतियां लोगों को अपने तरफ आकरशित कर रहे हैं वहीं राश्पती को भी गोरख फूर को नए क्लेवर में पेश किये जाने की तैयारी की जा रही है इस संबद में गोरख फूर निउस से बात करते हुए चितरकार राकेश मण कितर पाठी ने कहा और ये कुआ हैं ल trainings कर दो तूसे करेंस कर दोंने कर दोंने तोंग तासके जोंग कर दोंग कि गोरगपूर को सजाने सवार्दने का जो काम चला है वह आधर्णियम मुख्यमंत्रिया महामहिम राश्पती महोदे के आगमन को लेकर हम रोकता यारी कर रहे हैं और जहां तक यह आई कि अभी तक 65,000 बर्ग फूट यानि हमें लगता कि इतनी बड़ी जो है कि प्रेंटिं जो है कि पूरे भारत में नहीं है अगर देखा जा तो 65,000 फूट की है वह आज नहीं कल वर्ड आफ रिकार्ड के लिए वह एक तरह की तायारी हम लोग की है और जो अगला जो फेज हम अभी तो ततकाल में हम लोग जो है कि गोरगपूर यह धरमसाला ब्रीज से लेकर गोर हम लाकर कि यहां खड़ा करेंगे हैं कि हमें लगता है कि अगर आप महिम के जाने के बाद एक इतिहास लिखा जाने वाला जो है उसमें हम लोग का योगदाद कहीं कहीं दिखाई देगा को लगबग जो है कि 50-65,000 60-65,000 बर काम हो रहा है इस समय महा महिम के आने से पहले हमारी कोशिस है क्योंकि भी 50 लोग की टीम लगी है कुछ आर्थी का भाव है जिसके वज़े से थोड़ा काम हम यह कर रहे हैं लेकिन हमारी कोशिस है कुछ को भी हम पूरा करें कुछ यहां जन स्वयोग के लिए लोग निकल करा हैं कुछ यहां ब्यापारिक संगठानों कुछ लोग हमारे पाद खड़े हैं आज और सासन का भी जो है कि एकदम बहुत बढ़ा योगदान रहा है और यहां जो है कि मानिय जिला अधिकारी महा है उदो का मैं कोट कोट धनवाद देन चाहूंगा मानि कमिशनर जी को मैं कुट कुट धनवाद देना चाहूंगा कि इनों अब जितनी तते परता से उच्छों मेरे साथ खड़े खड़े रहा करके आस आशिर्वात स्वरूप उन्होंने जो मेरे लिए किया है वह साहिद कभी नहीं को कोई नहीं कर सकता है